श्री परमात्मने नमः। मर्यादा पुरुषोत्तम भगवान राम से जुड़ी बारह अद्भुत बातें। भगवान राम को हिंदू धर्म में भगवान विष्णु का अवतार माना जाता है। श्री रामचंद्र भगवान विष्णु के सातवें अवतार हैं। तुलसीदास द्वारा रचित सर्वप्रसिद्ध रामचरितमानस में भगवान राम की महिमा का इतना सुंदर वर्णन किया गया है जो सभी के दिलों को छू जाता है। भगवान श्री राम ने अपने पिता राजा दशरथ के वचनों के सम्मान के लिए सिंहासन छोड़ दिया और अपनी माता कैकेयी की गरिमा के लिए वनवास स्वीकार कर लिया। इसीलिए श्री राम को मर्यादा पुरुषोत्तम कहा जाता है। आइए भगवान राम से जुड़ी बारह अद्भुत बातें आपको बताते हैं। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का चैनल पर। एक, भगवान राम के लोकप्रिय चित्रण में उन्हें नीला रंग का दिखाया गया है, परंतु उनका रंग ऐसा नहीं था। वे इसके विपरीत मेघवर्ण अर्थात बादलों के रंग के थे। न तो नीला, न काला, न सफेद। दो, भगवान राम का नाम रघुवंश के गुरु महर्षि वशिष्ठ द्वारा रखा गया था। उनके नाम का एक महत्वपूर्ण अर्थ था, क्योंकि यह दो बीज अक्षरों से बना था, अग्नि बीज रा और अमृता बीज म। अग्नि बीज ने अपनी आत्मा और शरीर को महत्वपूर्ण बनाने के लिए सेवा की और शक्ति प्रदान की, वहीं अमृत बीज ने उसे सारी थकान से उबार दिया। तीन डॉट श्री राम का विवाह बारह साल की उम्र में हुआ था। विवाह से दस से पंद्रह साल के पश्चात उनको वनवास दिया गया था। जब भगवान राम वनवास गए थे तब उनकी वर्ष थी। आयु लगभग सत्ताईस वर्ष थी। चार, कुछ मान्यताओं के अनुसार राम अवतार को पूर्ण अवतार नहीं माना जाता है। जी हाँ, श्री राम मानव मात्र थे, उनके पास अपने विष्णु स्वरूप की दिव्य शक्तियां नहीं थीं। उनके इस अवतार में उनके पास चौदह कलाएं थी और सर्वोच्च रूप में सोलह कलाएं होती है। केवल श्री कृष्ण अवतार में प्रभु की सभी सोलह कलाएं थी। इसके पीछे एक मुख्य उद्देश्य था। रावण के पास वरदान था कि उसके मृत्यु कोई नहीं कर सकता सिवाय एक मानव के, अर्थात उसका वध केवल एक मनुष्य ही कर सकता था। यदि राम अवतार पूर्ण अवतार होता तो उन्हें मानव के रूप में वर्गीकृत नहीं किया जा सकता। यही कारण है कि राम अवतार को पूर्ण अवतार नहीं माना जाता और इसलिए उन्हें बंदरों की मदद लेनी पड़ी और सीता का अपहरण होने पर वह एक सामान्य इंसान के रूप में रोए। पांच विष्णु सहस्रनाम नामक पुस्तक भगवान विष्णु के एक हजार नामों का संकलन है। भगवान राम का नाम विष्णु सहस्रनाम के तीन सौ चौरानवेवें स्थान पर आता है। अर्थात इस सूची के अनुसार राम दरअसल भगवान विष्णु का तीन सौ चौरानवेवां नाम है।
छह वनवास के दौरान माता सीता का नाम वैदेही था। सात लक्ष्मण भगवान राम और सीता की रक्षा के प्रयास में वनवास के चौदह साल की अवधि में बिल्कुल भी नहीं सोए थे। यही कारण है कि वह गुड़ाकेश के रूप में जाने जाते हैं, जिसका अर्थ है नींद को हराने वाला व्यक्ति। इसके विपरीत लक्ष्मण की पत्नी उर्मिला, जो अयोध्या में थी, वो चौदह साल तक सोती रही। वह अपने और लक्ष्मण दोनों के हिस्से की नींद को पूरी करती रही। उर्मिला रामायण की कहानी में एक कम चर्चित चरित्र थी। आठ राम सेतु का निर्माण वानर सेना द्वारा किया गया था, जो तमिलनाडु के रामेश्वरम से श्रीलंका के मन्नार तक था। इस पुल के मुख्य शिल्पकार के नल और नील थे। उन्होंने पत्थरों पर राम का नाम लिखकर पुल का निर्माण किया था। रामायण अनुसार इस पुल की लंबाई लगभग तीस किलोमीटर थी और इसे पाँच दिनों में बनाया गया था। नौ गिलहरी के शरीर पर सफेद धारियां भगवान राम द्वारा दी गई हैं। राम सेतु के निर्माण के समय सभी जानवर भगवान राम की सहायता कर रहे थे, उसमें गिलहरियां भी शामिल थी। वह छोटे छोटे पत्थर के टुकड़े लेकर पुल के बीच के अंतर को भर रही थी। पुल के निर्माण में मदद के लिए उनका पूर्ण समर्पण देखकर प्रभु अत्यंत प्रसन्न हुए और उन्होंने प्यार से गिलहरी को अपने हाथ से सहलाया तो गिलहरी के शरीर पर सफेद धारियां बन गई। दस यह भी कहा जाता है कि रावण से माता सीता की रक्षा करने के लिए और समुद्र पार करने के लिए भगवान राम ने एकादशी का उपवास किया था। ग्यारह राम भगवान विष्णु का एकमात्र ऐसा रूप है जिसे राजा राजा राम के रूप पूजा जाता है। भगवान राम ने ग्यारह हजार वर्षों तक अयोध्या राज्य पर शासन किया। इस स्वर्णिम काल को राम राज्य के रूप में जाना जाता है। बारह भगवान राम की मृत्यु नहीं हो सकती थी क्योंकि हनुमान भगवान राम को ले जाने के लिए यमराज को अयोध्या में प्रवेश करने ही नहीं देते। इसलिए हनुमान का ध्यान हटाने के लिए राम ने अपनी अंगूठी को भूमि पर बनी दरार के माध्यम भूमि के अंदर गिरा दिया और हनुमान को उसे वापस लाने के लिए भेजा। जब हनुमान पाताल लोक में पहुंचे तो उन्होंने वहां के राजा से राम की अंगूठी मांगी तो उन्होंने हनुमान को एक कक्ष दिखाया जो राम की अंगूठी से भरा हुआ था। तब राजा ने हैरान हनुमान को बताया कि जब समय के चक्र में प्रभु की मृत्यु का समय आता है तब वह अपनी अंगूठी भूमि की दरार से नीचे गिरते हैं ताकि तुम्हें उनकी रक्षा के दायित्वों से अलग किया जा सके और वह अपना जीवन चक्र समाप्त कर सके। श्री सीताराम। अगर आपको हमारा यह वीडियो अच्छा लगा है तो कृपया चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना न भूलें। धन्यवाद। जय श्री सीताराम।